भाजपा सांसद और भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ पहलवानों को मोर्चा खोले हुए एक महीने से ज्यादा का वक्त बीत गया, लेकिन मोदी सरकार के नेतृत्व में चल रही केंद्रीय सरकार इस पर फैसला लेने में संकोच कर रही है। पहलवानों को दिल्ली पुलिस ने बेशक जंतर मंतर से भगा दिया हो, लेकिन पहलवानों की मांगे जारी हैं। इनको लगातार देश के खिलाड़ी और राजनेता अपना समर्थन दे रहे हैं। इसी कड़ी में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने एक बार फिर से दो जून को मोदी सरकार के खिलाफ हमला बोला। प्रियंका गांधी ने एक अखबार की रिपोर्ट शेयर की, ट्विटर पर पीएम मोदी को टैग किया, सवाल करते हुए लिखा, नरेंद्र मोदी जी इन गंभीर आरोपों को पढ़िए, देश को बताइए कि आरोपी पर अभी तक कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई। दरअसल कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने एक अखबार की रिपोर्ट शेयर की जिसमें बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ छेड़छाड़ और यौन उत्पीड़न के एक दो नहीं बल्कि दस मामलों का जिक्र है। इसमें बृजभूषण के खिलाफ यौन संबंध बनाने का आरोप लगाया गया है और खिलाड़ियों ने कहा है कि बृजभूषण ने उनके साथ कई बार छेड़छाड़ की। तो वहीं दूसरी तरफ बृजभूषण शरण सिंह को तगड़ा झटका लगा। प्रशासन ने पांच जून को उन्हें अयोध्या में रैली करने की अनुमति नहीं दी। बृजभूषण ने महिला पहलवानों के आरोप के सामने आने के बाद ये फैसला किया था। लगा था शायद उनको कि अयोध्या में रैली करने से उनको एक बड़ा सपोर्ट मिल जाएगा, लेकिन अभी इस पूरे कार्यक्रम पर पानी फिर गया। बृजभूषण के खिलाफ दो एफ I R की गई हैं। पहली एफ I R बालिग पहलवानों के आरोपों से जुड़ी है, दूसरी नाबालिग रेसलर्स के आरोपों पर आधारित है। बालिग पहलवानों का आरोप क्या है? दरअसल बालिग पहलवानों का आरोप है कि बृजभूषण ने कथित रूप से कई बार छेड़छाड़ की, गलत तरीके से छुआ, जहां तक कि सांस चेक करने के बहाने उनकी टी शर्ट उतारी। नाबालिग पहलवान का आरोप है कि बृजभूषण ने उनसे फिजिकल रिलेशन की डिमांड की थी। अट्ठाईस अप्रैल को दरअसल दो एफ I R की गई थी। चलिए अब एक एक करके आपको इन एफ I R के बारे में बताते हैं। एक रिपोर्ट है जो कहती है कि बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ अट्ठाईस अप्रैल को दो एफ I R हुई। दोनों एफ I R में I P C की धारा तीन सौ चौवन महिला की लज्जा भंग करने के इरादे से उस पर हमला या आपराधिक बल प्रयोग, तीन सौ चौवन ए यौन उत्पीड़न, तीन सौ चौवन डी पीछा करना और चौंतीस यानी सामान्य इरादा जिसका हवाला दिया गया है। इन आरोपों में एक से तीन साल की जेल की सजा का प्रावधान है। पहली एफ I R में छह वयस्क पहलवानों के आरोप शामिल हैं। इसमें रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी डब्ल्यू एफ I के सचिव विनोद तोमर का भी नाम है। दूसरी एफ I R एक नाबालिग के पिता की शिकायत पर की गई। ये पॉक्सो अधिनियम की धारा दस के तहत है जिसमें पांच से सात साल की सजा का प्रावधान है। अब इसमें आगे बढ़ते हैं। दूसरे एफ I R में क्या कहा गया? कहा गया खिलाड़ी ने जब मेडल जीता तो आरोपी ने तस्वीर खिंचवाने के बहाने कसकर पकड़ा। इस दौरान उसके कंधे को जोर से दबाया, फिर जानबूझकर अपना हाथ उसके कंधे के नीचे ले गया, खिलाड़ी के शरीर को गलत तरीके से छुआ। पीड़िता से कहा कि वो टच में रहे तो उसे सपोर्ट करेंगे।
और भी चीजें हैं, धीरे धीरे जिस तरीके से मामला आगे बढ़ रहा है, बृजभूषण शरण सिंह लगातार अपने बयानों में ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर उनके खिलाफ जो आरोप लगाए गए हैं वो सिद्ध हो जाते हैं तो वो खुद ही फांसी लगा लेंगे। इधर बृजभूषण सिंह लगातार तिलमिलाए भी हुए हैं। पहलवान लगातार ये आरोप लगा रहे हैं कि पुलिस भी बृजभूषण को गिरफ्तार नहीं कर रही है। इधर दिल्ली पुलिस की माने तो दिल्ली पुलिस का साफ तौर पर यह कहना है कि जब तक कोई पुख्ता सबूत नहीं होंगे बृजभूषण सिंह को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले।
Amar Ujala कर चले।